नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach, और लेकर आ गया हूं फिर से, क्योंकि लास्ट दो क्लासेस जो थी वो हमारी गलती और क्या सुधार करना है नए साल में उसके बारे में थी, और हमने जो है अर्धशतक लगा दी है। अब 51 नंबर की क्लास है, मतलब इक्यावन क्लास, ये इक्यावनवीं क्लास है, मतलब 50 क्लास शेयर मार्केट की हो गई है, जहां पर मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सिखा रहा था कि स्टॉक मार्केट को कैसे सीखना है, कैसे ट्रेड करते हैं और कैसे अपने जीवन में अपना जो कैपिटल होता है उस पर आप गेन प्राप्त कर सकते हैं। अब कई लोग क्या करते हैं, बिगिनर है, जो लोग लॉस कर रहे हैं वो भी अपने आप को बिगिनर ही माने, चाहे आपको कितने समय हो गया हो मार्केट के अंदर, लेकिन यदि आपका मंथली दो मंथ का छह मंथ का पीएनएल यदि रेड दिखा रहा है तो आप अपने आप को बिगिनर ही मानिएगा, नया व्यक्ति ही मानिएगा। ओवर कॉन्फिडेंस में बिल्कुल मत आइए कि हमको तो बहुत समय हो गया है। अरे भैया बहुत समय हो गया है तो आपका पीएनएल ग्रीन क्यों नहीं हुआ हर महीने का? यदि ग्रीन नहीं हो रहा है इसका मतलब कहीं ना कहीं आप बिगिनर ही है, आपको बहुत सारी बातें समझ में नहीं आ रही है। तो आगे बढ़ने से पहले हम बता दें कि ये इक्यावन नंबर की क्लास है और आज का टॉपिक है कि नए लोग जो है शेयर मार्केट की शुरुआत कैसे करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 2024 आ गया है और मैं चाहता हूं कि आप सभी इस साल ये प्रण ले कि एक साल में यदि आपको वाकई में स्टॉक मार्केट करना है तो आपको पता होना चाहिए स्टेप बाय स्टेप कि करना कैसे है। कई बच्चे मुंह उठा के आ जाते हैं, उनको करना है, मतलब मैं इस बात को गलत सेंस में मत लेना। मुंह उठाने का मतलब यह है कि भैया यहां से करोड़पति बन सकते हैं, यहां से बहुत पैसा कमा सकते हैं। अरे भैया सच्चाई को जानो, ट्रुथ कुछ और है, उसको जाने बिना ही आप यहां पर आ रहे हो। तो आज हम उसी के बारे में बातचीत करने वाले हैं। यदि अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। यदि अभी तक आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है कोई भी, डिस्क्रिप्शन में दोनों के लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं और डीमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, मॉन्क ट्रेडर कम्युनिटी है। सबसे पहले प्रणाम। पांच चीजें आपको हमेशा याद रखना है, आपको डिसिप्लिन में रहना है, पेशेंस के साथ काम करना है, कंसिस्टेंसी नहीं भूलना है, ईगो नहीं आने देना है और लालच नहीं करना है। सबसे पहली चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपको याद रखना है कि भैया नए लोग जितने भी मार्केट के अंदर आ रहे हैं, पांच चीजें बताऊंगा। पांच में से जो सबसे पहली चीज है उसको डिस्क्राइब करूंगा, हर चीज को डिस्क्राइब करूंगा। सबसे पहली चीज है कि पहले आपको सीखना है और उसके बाद करना है। अब देखो, सीखने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन मैं प्रैक्टिकली बताता हूं जो मैंने भी सीखा है वही आपको सिखाने वाला हूं कि सीखना किसको कहते हैं। स्टॉक मार्केट की लर्निंग बहुत अलग है। आप लोग इलेवन ट्वेल्थ तक पढ़े होंगे, ग्रेजुएशन किया होगा या फिर किसी भी चीज की तैयारी कर रहे होंगे, जो भी आपने जीवन में पढ़ाई की होगी उसका सिंपल सा फंडा कुछ और था, और यहां जो पढ़ाई करना है इसका फंडा बहुत अलग है। नॉर्मल पढ़ाई से इसका फंडा बहुत अलग है। ये जो स्टॉक मार्केट की पढ़ाई है, कैसे पढ़ना है वो भी पता होना चाहिए। कई बच्चे क्या कर लेते हैं, कोर्स कर लेते हैं, उसके बाद लगता है हमको तो फायदा ही होना है। नहीं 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 नहीं, यही आप गलत समझ रहे थे। क्या सही है वो समझिएगा। मार्केट जो है ना, उसमें दो प्रकार की सीख मिलती है आपको, दो प्रकार से उसको सीखना होता है। आप सोच रहे होंगे भैया, भैया ये दो प्रकार से सीखना किसको कहते हैं, इसी को मैं समझाता हूं। दो प्रकार से सीखने को मतलब कहते हैं कि एक तो पहले इसकी सीखना होता है थ्योरी, मतलब आपको करना होता है इसकी क्लासेस कहीं से भी कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब के फ्री चैनल से कर सकते हैं। हमारा गुरु गुरुकुल आने वाला थर्ड बैच शुरू होने वाला है, वो शुरू होगा एक फरवरी से, तो उसको उससे कर सकते हैं, कहीं और से, जहां से आपका मन लगे, जिस व्यक्ति से आपको ज्यादा सीखने को मिले, आपको लगता है कि इसकी लैंग्वेज मुझे समझ में आती है, वहां से सीखे। मतलब आपको क्लासेस करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? आपको बेसिक तो पता हो भैया। जब तक किसी भी चीज का बेसिक नियम ही नहीं पता, आपको सांप सीढ़ी खेलना है लेकिन आपको यही नहीं पता कि भैया सीढ़ी आएगी तो आप ऊपर जाएंगे, सांप आएगा, सांप का मुंह आएगा उस पर आ जाएंगे आप तो नीचे आ जाएंगे। यदि आपको यही नहीं पता, बेसिक नियम ही नहीं पता है गेम के, तो आप उस गेम को खेलेंगे कैसे? स्टॉक मार्केट भी एक खेल की तरह ही लो इसको, और इस खेल को खेलने के लिए पहले खेल के नियमों को समझना होगा। और पहले वो आप कैसे सीख सकते हैं? थ्योरी में। थ्योरी में क्या सीख सकते हैं? क्लासेस। क्लासेस में क्या सीखोगे? <clears throat> हर बारीक चीज, उसके खेल के नियम। और क्योंकि स्टॉक मार्केट बहुत बड़ा खेल है, छोटा खेल नहीं है ये। इसके अंदर भैया इंट्राडे भी होता है, इंट्राडे में स्टॉक का बाय सेल होता है। इसके बाद आप इसमें इंडेक्स में भी ट्रेड कर सकते हो, ऑप्शन ट्रेडिंग होती है, फ्यूचर होती है, है ना, बहुत सारी चीज है, है ना, कमोडिटी होती है, फिर क्रूड ऑयल होता है, फिर गोल्ड होता है, सिल्वर होता है, फिर डॉलर में भी ट्रेड होता है। बहुत बड़ा समुद्र है ये, आप बहुत जगह से पैसे कमा सकते हैं, लेकिन दिक्कत आपको समझना पड़ेगा। क्या दिक्कत समझना पड़ेगा? आपको पता होना चाहिए कि कहां क्या नियम लगने वाला है। यदि आप नियमों को नहीं समझेंगे तो फिर परेशानी आने वाली है। अब एक तो सीख लिया कई बच्चों ने क्लास के थ्रू। अब क्लास के थ्रू सीखने के बाद व्यक्ति ऐसे सीना चौड़ा होकर चलता है, अरे भाई साहब अब मैं सब कुछ सीख गया हूं, अब स्टॉक मार्केट मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और उसी के बाद उनको मिलता है सबसे बड़ा धोखा। क्यों? क्योंकि ये वो पढ़ाई नहीं है, यहां आप आ गए, थोड़ा पढ़ लिया आपने, क्लासेस कर ली एक दो महीने की, चार महीने की, और उसके बाद आप मार्केट में आए और आप धूम धड़ाके से पैसे कमा लोगे। बिल्कुल भी नहीं, ये एक झूठ है, ये बहुत बड़ा असत्य है। क्या है फिर प्रैक्टिकल कि एक तो आपने क्लासेस मतलब थ्योरी सीख ली, थ्योरी मान लो आपने दो महीने में सीख ली, दो महीने में मैं बता रहा हूं आसानी से पूरी की पूरी थ्योरी हो जाती है। हम भी पैंतालीस दिन का क्लासेस लगाते हैं, उसमें पूरा बहुत अच्छे से समझाता हूं मैं। और जो गुरुकुल के बच्चे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, ताकि दूसरे बच्चों को भी समझ में आए। अब दूसरा होता है प्रैक्टिकल इसी चीज को सीखना। प्रैक्टिकल सीखने का मतलब क्या होता है कि आपने जो थ्योरी सीखी है स्टॉक मार्केट के बारे में, जो रूल्स सीखे हैं, उसको प्रैक्टिकली देखना कि वो आपको प्रैक्टिकली मार्केट में समझ में आ रहे हैं या नहीं। देखो आप लोगों के साथ भी कई बार ऐसा हुआ होगा, हुआ है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना क्या कि भैया आपने थ्योरी को सीखी थी कि फलाना सपोर्ट टूटे तो बाय बेच दो, रेजिस्टेंस टूटे तो खरीद लो, आपने ऐसा किया भी होगा, लेकिन वहां पर इतनी प्रकार की प्रैक्टिकल प्रॉब्लम गई होगी कि आपका स्टॉप लॉस मैनेज नहीं हो रहा है, वो जल्दी भाग गया, उसने रिटेस्ट नहीं किया, फलाना ढिमकाना ऐसा वैसा, दिमाग खराब हो जाता है। आप एक नियम फॉलो करने जाते हैं, चार नियम टूटते होते हैं, फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई करूं कि ना करूं। होता है आपके साथ? यदि हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो यदि मान लीजिए थ्योरी की क्लास आपने साठ दिन में करी, कितने दिन में? साठ दिन में करी, मतलब दो महीने में करी, तो कम से कम 180 दिन, कम से कम बता रहा हूं, ये तो अभी और बढ़ने वाला है, मतलब टोटल तो मैं बोलूंगा 1000 दिन लगेगा, लेकिन कम से कम यदि 60 दिन की क्लास ली है तो आपको 180 दिन उसका प्रैक्टिकल सीखने में लगेगा। जितनी भी चीजें आपने मार्केट में पढ़ी है दो महीने में, तो छह महीने उसके बाद, मतलब ये दो महीने हटा दो, छह महीने उसके बाद लगेंगे आपको कम से कम उस जो पढ़ा है वो मार्केट में दिखने के लिए। क्योंकि मार्केट जब खत्म हो जाता है उसके बाद तो हर कोई व्यक्ति बोल देता है अरे यार यहां पे खरीद लेना था, अरे यार यहां पे बेच देना था, अरे यार यहां पे ये दिख रहा था। भैया ऐसे बाद में तो सबको दिखता है, लेकिन प्रैक्टिकल मार्केट में जब आप बैठते हैं, जब मार्केट चालू होता है, उसके बाद सोचना मतलब बहुत टफ होता है। वो टफ कैसे इजी होगा? वो होगा यदि आप पहले थ्योरी पढ़ लोगे साठ दिन, उसको अच्छे से कंठस्थ कर लोगे, हर नियमों को कंठस्थ कर लोगे, higher high higher low, up trend का क्या सिग्नल होता है, डाउन ट्रेंड का क्या सिग्नल होता है, सपोर्ट पर खरीदना किसको बोलते हैं, रेजिस्टेंस पर बेचना किसको बोलते हैं, बारीक से बारीक नियम। तो यदि वो सीख गए तो उन्हीं नियमों को प्रैक्टिकली लाइव मार्केट में देखना प्रैक्टिकल नॉलेज कहलाता है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको <clears throat> काफी सारा अपना समय लाइव देना पड़ेगा। अब कई बच्चे इसमें से क्या करें, स्कूल कॉलेज जाते हैं, कई लोग जॉब पे रहते हैं, फिर उनकी शिकायत क्या होती है या वो क्या सोचते हैं, यार हमारे पास टाइम नहीं है सीखने के लिए। यदि टाइम नहीं है और फिर भी सीखना है तो आपको कहीं ना कहीं से टाइम मैनेज करना पड़ेगा। यदि आप वो टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपने आप को उल्लू मत बनाइए, अपने आप को बेवकूफ मत बनाइए कि भैया थोड़ा कर लिया, कभी कर लिया, कभी नहीं किया और ऐसे ही करके चल रहा है। ये गलत हो जाएगा, आपके साथ गलत कर रहे हो आप, तो आपको टाइम देना पड़ेगा। यदि आप स्विंग ट्रेड कर रहे हो, लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक देख रहे हो, उसको सीख रहे हो, तो बहुत बढ़िया है मेरे हिसाब से। लॉन्ग टर्म सबसे बेस्ट होता है कि आप एक अच्छा सेटअप पकड़ो, उस पर लॉन्ग टर्म स्टॉक उठा लो, लॉन्ग टर्म ट्रेड करो, ऑप्शन भी करना लॉन्ग टर्म करो, कोई दिक्कत नहीं है, स्विंग की पोजीशन होल्ड कर सकते हो। लेकिन कई बच्चे क्या करते हैं, इंट्राडे के चक्कर में पड़ते हैं। अब इंट्राडे के लिए तो भैया आपको डेली का मार्केट का बिहेवियर समझना पड़ेगा ना, उसकी चाल समझना पड़ेगी, उसकी वॉलेटिलिटी को समझना पड़ेगा। और जब तक कम से कम छह महीने साल भर आप प्रैक्टिकली मार्केट में रोज स्क्रीन के सामने नहीं बैठते, क्योंकि जब मैं भी बैठा करीबन करीबन एक साल में भी स्क्रीन के सामने बैठा, तब मुझे समझ में आया कि यार मैं सोचता तो कुछ और ही था और ये तो कुछ और ही चीज है। तब आपको समझ में आता है कि यार भैया रियलिटी और जो थ्योरी होती है उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले सीखना है। सीखने के कितने स्टेप हैं, दो स्टेप है। दो स्टेप कौन कौन सा है, एक थ्योरी है, एक प्रैक्टिकल है। थ्योरी आपको कहीं से भी सीखना है, जहां से आपका मन हो वहां से सीखिए आप, है ना। लेकिन कम से कम इसको साठ से सत्तर दिन दीजिए, ये साठ से सत्तर दिन में आसानी से कवर हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। साठ दिन में आप बहुत अच्छी थ्योरी सीख सकते हैं। लेकिन इसका प्रैक्टिकल सीखने के लिए कम से कम एक सौ अस्सी दिन हर दिन, हर दिन मतलब सप्ताह में पांच दिन मार्केट खुलता है, पूरे महीने में लगभग बीस से बाईस दिन मार्केट खुलता है, वो पूरा महीना बीस से बाईस दिन छह महीने के लिए आपको मार्केट के सामने बैठना पड़ेगा, उसके प्रैक्टिकल बिहेवियर को समझना पड़ेगा और नौ पंद्रह से लेकर आपको तीन तीस तक बैठना पड़ेगा यदि प्रैक्टिकली मार्केट के बिहेवियर को समझना है तो। लॉन्ग टर्म के लिए भी आपको एक बार तो बैठना ही पड़ेगा, तब जाके आपको मार्केट समझ में आएगा। आधा टाइम ऑफिस चल रहा है, उसी टाइम में आप देख रहे हो, फिर ऑफिस का कोई काम आ गया, फिर आप आपका मल्टीटास्किंग चल रहा है कि ऑफिस का काम भी कर रहे हो, ये भी कर रहे हो, पढ़ाई भी कर रहे हो, ये भी कर रहे हो, दिक्कत आती है। सीख सकते हैं, ये नहीं बोल रहा हूं कि नहीं सीख सकते, सीख सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा सा स्पेसिफिक टाइम निकाल के एक दो महीने चार महीने दो, आसानी से समझ में आएगा। तो पहला, आपको नए बच्चों को जो लॉस कर रहा है, सम, हम समझ लेना इस बात को, जो व्यक्ति अभी भी लॉस कर रहा है वो भी नया ही माने अपने आप को, वो भी बिगिनर ही माने, वो ये ना समझे कि भैया मैं तो छह महीने से कर रहा हूं, साल भर से कर रहा हूं, मुझे तो बहुत कुछ पता है। यदि पता है तो आप लॉस क्यों कर रहे हो? अपने आप से प्रश्न पूछो, कमेंट बॉक्स में भी लिख के बताओ। चलो, ये हुई पहली चीज। दूसरी चीज, 2024 में अपने आप को जीवन बदलना है भैया, स्टॉक मार्केट से, एफिलिएट मार्केट, कहीं से भी अपना जीवन बदलना है। अच्छा, स्टॉक मार्केट एकमात्र जगह है क्या पैसे कमाने की? नहीं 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 भैया, मल्टीपल सोर्स है यार। ऐसा होता है कि स्टॉक मार्केट से ही करोड़पति बन सकते हैं या अमीर बन सकते हैं, तो इस दुनिया में बाकी काम धंधे खत्म हो जाते हैं, सारे लोग स्टॉक मार्केट में ही आ जाते हैं ना। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इंडिया की टोटल पॉपुलेशन का भी मात्र कुछ ही परसेंट जो है स्टॉक मार्केट के अंदर डीमैट अकाउंट खुले हैं, तो इस बात को याद रखिएगा। और उसमें से भी कुछ ही लोग ट्रेडिंग करते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं। दूसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि पैसा कमाने के भाव से स्टॉक मार्केट में ना आओ। अभी अपने आप में ही कॉन्फ्लिक्ट है, बात ही कॉन्फ्लिक्ट हो रही है। कैसे कि आप भैया हमें क्या बोल रहे हो कि पैसे कमाने के भाव से ना आए, और जबकि हमको तो यहां से लखपति करोड़पति बनना है, और करोड़पति बनना है तो स्टॉक मार्केट से ही बनना है, और आप कह रहे हो कि करोड़पति और लखपति बनने के भाव से ना आओ स्टॉक मार्केट में, तो पैसा कैसे कमाएंगे? ये तो पैसा कमाने के लिए तो आए हैं हम। यही सोच आपकी बहुत गलत है कि आप पैसा कमाने के भाव से स्टॉक मार्केट में एंट्री मारते हो, फिर आपकी साइकोलॉजी गड़बड़ होती है, आप पैसा थोड़ा कमाते हो, बहुत सारा गवाते हो, और फिर आप चले जाते हो स्टॉक मार्केट से। बहुत प्यारी जगह है स्टॉक मार्केट, लेकिन किसके लिए? जो इस बात को समझेगा। ठीक है, आपकी गलती क्या है समझिएगा, आपकी ये गलती है, तीन गलतियां हैं। गलती क्या है आपकी? गलती ये है कि आप लोग यहां करने आए हो दस हजार का बीस हजार महीने में। क्या करने आए हो कि भैया मैं दस हजार रुपए लेकर आऊंगा महीने में, और महीने के अंत में वो बीस हजार रुपए हो जाए, बस मेरे को और कुछ नहीं चाहिए, बस यही चाहिए मेरे को, दुगना पैसा चाहिए, मतलब जो लाया हूं उससे डबल हो जाए। क्या ऐसा किसी भी धंधे में पॉसिबल है? प्रैक्टिकली सोचो, थियोरेटिकली सोचोगे तो सब गड़बड़ हो जाएगा। ये जो सोच है आपकी कि एक लाख लाऊंगा, दो लाख बन जाएगा, दस लाख बन जाएगा, जल्दी से करोड़पति बन जाऊंगा, नहीं। यदि आप भी इस भाव के साथ मार्केट में आए हो, नए साल है 2024 चालू हो गया है, यदि आप भी इसी भाव के साथ मार्केट में आए हो, गलत कर रहे हो, आप अपने साथ गलत कर रहे हो, अपने घर वालों के साथ गलत कर रहे हो। क्यों गलत कर रहे हो? क्योंकि आपका पूरा पैसा चले जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो कमाने के भाव से नहीं आना, मतलब गलती क्या कर रहे हो, दस हजार का बीस हजार बनाना है महीने में, गलत, नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, दुगना पैसा हो ही नहीं सकता। एक आध महीने कोई कोइंसिडेंस हो जाए कि हो जाए, कंसिस्टेंसी के साथ नहीं हो सकता। परमानेंट काम मानकर आते हो आप, क्या मानते हो कि भैया ये स्टॉक मार्केट का जो काम है ना वो परमानेंट है, मतलब जैसे मैं जॉब पे जाता हूं, जैसे मैं धंधे पे जाता हूं, वैसे ही मैं स्टॉक मार्केट पे घर पे बैठ के ट्रेड करूंगा और मैं खूब पैसे कमाऊंगा। नहीं, गलत बात, करना ही नहीं है ऐसा यार, हम नहीं करते, हम खुद, मैं खुद नहीं करता हूं ऐसे, जितने भी प्रोफेशनल लोग हैं वो खुद नहीं करते ऐसे, वो उसके साथ साथ मल्टीपल काम करते हैं, भले कोई भी काम कर रहे हो।
मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होता है, तभी जाके कॉन्फिडेंस आता है कि यार चलो इतना पैसा चला भी गया मेरा, दो चार परसेंट मेरी टोटल कैपिटल का चला भी गया तो मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। क्यों नहीं पड़ रहा? क्योंकि मेरे और सोर्स खुले हुए हैं, यहां से चला गया तो अगले महीने फिर से वो आ जाएगा, मेरा घड़ा फिर से भरा जाएगा, खाली भी होगा तो। लेकिन जो व्यक्ति दस बीस हजार पचास हजार रुपए ही है उसके पास और वो उसी दस बीस हजार पचास हजार से करोड़पति बनना चाहता है, क्या बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। यही बात आपको ध्यान से समझना है कि भैया आप ये परमानेंट काम मानकर जो आना चाहते हो 2024 में स्टॉक मार्केट में, भूल जाओ, ऐसा नहीं होता है। आपको कोई ना कोई साइड बाय साइड कोई भी काम धंधा करते रहना है और उसी के साथ साथ ये करना है। जो व्यक्ति साइड बाय साइड काम धंधे के साथ साथ इसको कर लेगा वो सफल होगा, जो नहीं कर पाएगा वो और ज्यादा बर्बाद हो जाएगा। इस बात को समझिएगा। और किसी व्यक्ति को परमानेंट भी करना है तो पहले साइड वाले काम के साथ इसको करो और फिर जो काम से जो साइड बाय वाला काम है उससे यदि दुगना तिगुना कमाने लगो तब छोड़ो, कॉन्फिडेंस खुद खुद आ जाएगा कि हाँ यार अब मैं कमा पा रहा हूं, है ना। इस बात को याद रखना। लालच करके आते हैं कई सारे लोग कि भैया पैसा तो चाहिए अपने को, अब शॉर्टकट मिल गया है। शॉर्टकट कैसे मिल गया कि कई लोगों ने बोला है कि भैया स्टॉक मार्केट में करोड़पति जल्दी बनते हैं, है ना, बहुत सारे पीएनएल देखे हैं, तो लालच के भाव से आ जाते हैं। ये तीनों विशेष गलतियां हैं जो आपको नहीं करना है। सुधार क्या क्या करना है ध्यान से समझना। सुधार सबसे बड़ा यही है कि आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का सोचकर शुरू करना है। यदि आपको स्टॉक मार्केट शुरू भी करना है, स्टॉक मार्केट में काम भी करना है, तो आपको यह देखना है कि मेरा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मेरे को कितना मिल रहा है। बस ये सोच के आओगे तो बहुत सफल होंगे। कैसे? जैसे मान लीजिए कि मैंने एक लाख रुपए बैंक में रखे, कहां रखे? एक लाख रुपए जो है मैंने बैंक के अंदर रखे। अब एक लाख रुपए यदि मैं बैंक के अंदर रखता हूं और साल भर के लिए रखता हूं तो एक लाख पर मुझे कितना ब्याज मिलता है? मुझे ब्याज मिलता है चार हजार रुपए एक लाख पर, चार परसेंट की दर से। सेविंग खाते की बात करो, यदि मैंने एफडी कराई होती तो छह एक परसेंट के करीब मिलता, मतलब छह हजार रुपए मिलता। यदि मैं बाहर किसी को ब्याज से पैसे दे रहा हूं दो परसेंट महीने के तो चौबीस परसेंट होता है। अब आप अपने कैपिटल पर कितना परसेंट प्रैक्टिकली पैसा चाहते हैं वो देखिए। कोई व्यक्ति धंधे में भी पैसा लगाता है ना, ये जो काम धंधे खोलते हैं, मतलब कोई दुकान खोल दी, कोई शॉप खोल दी, तो इनके जो प्रोडक्ट रहता है ना उस पर भी मार्जिन ऐसा ही होता है कि भैया पांच से दस परसेंट पंद्रह परसेंट का मार्जिन होता है, वही उसका टोटल इनकम होता है। और इसी पर गेम चलता है पूरा मार्केट का। मान लीजिए कोई आप साबुन का पूरा का पूरा आपने गोडाउन खोला, तो साबुन जो आपके पास आ रही है कंपनी से उस पर एक मार्जिन होगा ना, उतना ही आपका प्रॉफिट होगा। उसी में आपको सब जितने भी कारीगर है, आ, काम करने वाले हैं आपके घर, आपकी खुद की सैलरी निकालना है, बाकी काम की सैलरी निकालना है, वही परसेंट से ही निकालना है, तो उतने प्रोडक्ट सेल करना पड़ेगा। इस बात को समझिएगा। तो यदि आप रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का सोचकर यहां पर पैसे लगाते हैं कि भैया मैंने एक लाख रुपए लगाए हैं, यदि मैं सेविंग खाते में पटकता हूं तो मुझे साल भर में चार हजार रुपए मिलते हैं, एफडी कराता हूं तो साल भर में छह परसेंट मिलता है, छह हजार मिलते हैं। और यदि मैं किसी को अपनी ओर से उधार दे देता हूं, मान लो कि आजकल जैसे मान लो दो परसेंट तीन परसेंट पे कई लोग पैसा देते हैं, ऐसा करना नहीं चाहिए, लेकिन दे देते हैं मान लीजिए, तो दो परसेंट दे दिया मान लीजिए, दो परसेंट पर पैसा दे दिया महीने का, तो बारह दूनी चौबीस परसेंट होता है, मतलब चौबीस हजार उसको मिल सकता है। अब आप यही सोचिए कि एक लाख का आपको अच्छा अमाउंट क्या होता है भैया, दस से बारह हजार, पंद्रह हजार, बस दस से बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट यदि सालाना आपको मिल जाता है रिटर्न, बहुत बढ़िया रिटर्न है। और यदि आप स्टॉक मार्केट में आते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि फिर मंथली भी पांच से दस परसेंट आप इससे निकालने लगते हैं, कमाने लगते हैं, मतलब सालाना वही हंड्रेड परसेंट के करीब आपका कैपिटल हो जाता है। लेकिन फिर वही बात कि यदि आप बैंक से और बाकी जगहों से कंपेयर करेंगे तो उसके हिसाब से आपको कंपैरिजन करके चलना है, तब जाके आप एक सही ट्रैक पकड़ पाओगे। और यदि दुगने करके करने के भाव से आए कि दस हजार या बीस हजार कर लूंगा, अगले महीने बीस हजार या चालीस हजार कर लूंगा, सब कुछ पट्टी पलित हो जाएगा, सब कुछ बर्बाद हो जाएगा, सब कुछ चला जाएगा। इसलिए आपको ऐसे धोखे में नहीं रहना है। अब इस बात को मेरी प्रेमपूर्वक मानिएगा और उसके बाद आप एंट्री कीजिएगा। तीसरा पॉइंट क्या है? तीसरा पॉइंट है लंबे समय को देखकर आपको स्टॉक मार्केट में आना है। ठीक है, देखो एक दिन का प्रॉफिट नहीं होता, ठीक है, एक दिन में प्रॉफिट नहीं होगा, ठीक है, मंथली और ईयरली देखना होगा। इन दोनों पॉइंट का मतलब क्या है, यदि आप स्टॉक मार्केट में प्रॉफिटेबल है कि नहीं है इसको देखना है, पर यदि आप एक दिन को देख रहे हैं, एक सप्ताह को देख रहे हैं, एक महीने को देख रहे हैं, नहीं हो पाएगा। हो सकता है कि कोई वीक आपके फेवर में चला गया हो, आपके सारे ट्रेड चले, सही चले गए हो, तो उस वीक में आप प्रॉफिटेबल हो। हो सकता है कि किसी महीने में आपके फेवर में नहीं गया मार्केट, आपकी साइकोलॉजी हिल गई और उस महीने आपको नुकसान हो गया। तो आप किस बेसिस पे कह रहे हो कि आप प्रॉफिटेबल हो? या कोई भी व्यक्ति जो आपको पीएनएल दिखाता है, कई बार दिन का दिखा देता है, जिस दिन प्रॉफिट हुआ उस दिन दिखा देता है, जिस दिन नहीं हुआ उस दिन नहीं दिखाता। तो जिस दिन प्रॉफिट हुआ आपने तो उस दिन का देखा और उससे दिखा दिया आज मैंने दो चार लाख रुपए कमा लिए। आप बड़े आश्चर्यचकित, आपने फटाक से चार लाख में बीस का गुणा कर दिया, चार दूनी आठ कर दिया कि भैया हर दिन ये चार लाख कमा रहा है, मतलब क्या हो गया, बीस दिन में इसने अस्सी लाख रुपए कमा लिए। लेकिन ऐसा होता नहीं है, यही मैं समझा रहा हूं, यही साइकोलॉजी है कि आपको ये बात समझना पड़ेगा कि हर दिन प्रॉफिट ही होगा ये तय नहीं है। तो यदि आप अपना या किसी व्यक्ति का भी प्रॉफिट देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, उसका मंथली या मेनली ईयरली देखो। मंथली से भी कुछ नहीं होता, किसी मंथ में प्रॉफिट में होगा, किसी मंथ में हो सकता है लॉस में हो। आप एक जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर तक उसके साथ क्या हुआ वो देखो। यदि आप उसको एक बार देख लेंगे या खुद का देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप कितने फायदे में हैं और कितने नुकसान में हैं। हाँ, शुरुआत एक एक दिन करके ही होगी कि भैया हर दिन प्रॉफिट कमाएंगे या किसी दिन स्टॉप लॉस लेंगे, किसी दिन टारगेट अचीव करेंगे, ऐसे ही होगी शुरुआत। लेकिन आपको यह बात याद रखना है कि आपको एक दिन का देखकर नहीं सोचना है, कॉन्फिडेंस को हाई नहीं कर लेना है, ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आ जाना है कि भैया मेरे को तो प्रॉफिट हो गया अब तो मैं सीख गया, ऐसा नहीं होता। एक दिन, दो दिन, चार दिन, एक सप्ताह, दो सप्ताह देख के नहीं होता। आपको मंथली और ईयरली देखना होगा तभी आप इसको देखें। मतलब मैं कहना चाह रहा हूं कि लंबे समय के लिए इसको जब आप करेंगे तभी आपको इसका प्रॉफिट और लॉस समझ में आएगा। चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कंसिस्टेंसी के साथ आपको प्रैक्टिस करना होगा। ठीक है, देखो एक दिन या एक महीने का खेल नहीं है, ये मैंने पहले भी समझाया थोड़ी देर पहले।
कई लोग क्या सोचते हैं कि भैया एक दिन कर लूंगा प्रॉफिट हो गया, बढ़िया मैं सीख गया, एक महीने कर लिया प्रॉफिट हो गया सीख गया। नहीं, गेम ही नहीं है। स्टॉक मार्केट गेम है कंसिस्टेंसी के साथ प्रैक्टिस करने का। कंसिस्टेंसी मतलब 365 दिन होते हैं, उसमें से आप हर महीने के 20 दिन के हिसाब से जो है मान लीजिए बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ पचास दिन के लगभग ट्रेडिंग होती है। आप 240, 250 दिनों में से आप कितने एक्टिव रहे? मेरे जैसा व्यक्ति एक्टिव नहीं रह पाता। क्यों नहीं रह पाता? क्योंकि कई बार मुझे सेमिनार लेने के लिए बाहर जाना पड़ता है, है ना, और सेमिनार होते हैं दो दो तीन तीन दिन बाहर होते हैं, तो मैं फिर आता हूं तो 3 दिन के लिए मैं ब्लैंक आउट हो जाता हूं, मतलब मार्केट को नहीं देख पाता हूं। कई बार ऐसा होता है मेरे साथ में, आपके साथ भी कई बार ऐसा होगा कि आप सब काम धाम छोड़ के मार्केट के पीछे नहीं पड़ जाएंगे, और जब नहीं पड़ेंगे तो आपको वो रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो आपको क्या करना होगा कि भैया जितना भी टाइम आप मार्केट के सामने हैं, एक दिन या एक महीने का खेल नहीं है, आपको वो प्रैक्टिस कंसिस्टेंसी के साथ करना होगा। और यदि नहीं करेंगे तो कभी लॉस कभी प्रॉफिट, आखिरी में मिट्टी पिलित ही हो जाएगा सारी चीजें। तो आपको ये बात याद रखना है और हर दिन प्रैक्टिस करना होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। चाहे आप बाहर भी चले जाए तो भी आपको थोड़ा थोड़ा मार्केट को ट्रैक करते रहना पड़ेगा, चाहे आप ट्रेड ना ले लेकिन ट्रैक तो करना पड़ेगा आपको, प्रैक्टिस तो जारी रखना पड़ेगा। अपने मन में तो कहना ही पड़ेगा कि यार यहां से मुझे लग रहा है मार्केट ऊपर जा सकता है या यहां से मेरा एक सेटअप बन रहा है नीचे आने का, ये प्रैक्टिस तो आपको करना ही पड़ेगा। और चौथा और पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि डिसिप्लिन आपको सीखना पड़ेगा। द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, मैंने इस 2 साल की जर्नी में सिंपल सी एक यही चीज सीखी है, भैया डिसिप्लिन नहीं तो आपके जीवन में सक्सेस नहीं, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, चाहे वो जॉब की कोई लाइफ हो, चाहे वो आपका बिजनेस हो, कोई भी चीज हो, जब तक आप डिसिप्लिन नहीं रखेंगे उसमें तब तक आपको सफलता प्राप्त नहीं होगी। क्या क्या करना होगा? बिना डिसिप्लिन के कुछ भी नहीं हो सकता, याद रखिएगा। जो नियम बनाए हैं उसको आपको हर दिन पालन करना होगा। नए साल में भी आपने कई सारे रेजोल्यूशन लिए होंगे कि इस साल में ये करने वाला हूं, ये करने वाला हूं, ये करने वाला हूं। 2-4 दिन बीतने दो, 10 दिन बीतने दो, उसके बाद आप उन नियमों को भूल जाओगे। वो कॉपी और वो पेज और वो कहां लिखा था वो सब कहां मिलेगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो कहने का मतलब क्या है, आपको डिसिप्लिन मतलब अपने रूल बनाना होगा, उस रूल को फॉलो करना होगा, उसे ही कहते हैं डिसिप्लिन। तो रूल बनाओ, उसको फॉलो करो, कड़क तरीके से फॉलो करो। नहीं कर पाओ तो सजा दो अपने आप को। क्यों? आप अपने आप को सजा नहीं दोगे तो क्या होगा, हर बार नियम तोड़ने की मार्केट में आपको सजा मिलेगी। यदि आपने मार्केट में नियम तोड़ा तो आपके लॉस होना तय है। आपने सही स्टॉप लॉस नहीं रखा, सही स्टॉप लॉस लिया नहीं, छोड़ दिया उसको बेतरतीब कि आएगा तो आएगा नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप ऐसा करेंगे मार्केट में आपके बहुत बड़े बड़े लॉस हो सकते हैं। तो मैं ये 5 नियमों के थ्रू आपको समझाना चाहता हूं कि 2024 की शुरुआत हो चुकी है। ये 5 जो नियम बनाए हैं इसके स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, इसको आप लिख सकते हो, कॉपी में लिख लो, इन नियमों को फॉलो करो। और 2024 के एंड में 31 दिसंबर 2024 तक मैं आपको गारंटी देता हूं, यदि आप मेरे इन पूरे वीडियोस की सीरीज को पूरा देखते रहेंगे तो आप एक अच्छे और बेहतर इंसान बन पाएंगे। इंसान तो बनेंगे ही, लेकिन ट्रेडिंग की जर्नी में भी आप बहुत सक्सेसफुल होंगे। अभी तक 50 वीडियो की जर्नी में आपने कितनी सफलता पाई है ट्रेडिंग के अंदर, वो मुझे कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट करके जरूर बता दीजिए। अपना प्रेम दीजिए, मुझे बताइए कि इस सीरीज को मुझे चालू रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, या वापस से जो मोटिवेशनल वाले वीडियो बनाता था मैं उसी प्रकार से आपके लिए कंटिन्यू कर दूं। तो आप जैसा कहेंगे अब वैसा ही होगा। इक्यावन क्लास हो गई है, जो बच्चे नए हैं, हमारा पूरा का पूरा प्लेलिस्ट है यूट्यूब पर शेयर मार्केट के नाम से, आप वहां जाइए, उस पूरी प्लेलिस्ट को देखिए, स्टॉक मार्केट को सीखिए। अभी तक यदि आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया, सिर्फ डिस्क्रिप्शन में ही जो लिंक दिया है उसी से करना, बहुत सारे फेक लोग भी हैं। और उसके अलावा यदि अभी तक आपने कोई भी डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, free Demat account भी खुलवा सकते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।